बारिश के मौसम के शुरू होते ही हर एक शहर में कॉन्ट्रैक्टरों द्वारा किए गए सामरिक कार्य खुले पड़ जाते हैं। ऐसा ही एक सामरिक कार्य सामने आया है। दमण बस डिपो से वापी की ओर जाने वाला खारीवाड़ का यह रोड इसका ताज़ा तरीन उदाहरण है। बारिश का मौसम शुरू भी नहीं हुआ था कि तभी इस रोड की हालत खस्ता हो चुकी थी। अभी तो वर्षा की ऋतु अपने दूसरे चरम पर है, पर इस रोड को देखते उस पर से गुजरते समय ऐसा लगता है कि हम लोग चांद की ज़मीन पर आ गए हो। रास्ते की बुरी हालत से यहाँ से आवागमन करते वाहन चालकों को कई दिक्कतें और कठिनाइयाँ भुगतनी पड़ रही है। खारीवाड़ के इस रोड से रोज़ाना हज़ारों की संख्या में वाहनों की आवाजाही लगी रहती है, पर फिलहाल यह रोड दो दो फीट के गहरे गड्ढों में तब्दील हो चुका है, जिसके चलते इस रोड से गुजरते वाहन चालकों को कौन से गड्ढे को छोड़कर उससे बचा जाए, यह फैसला लेने में उलझने और सवाल खड़े हो रहे हैं। जबकि बाइक चालकों के इन गड्ढों की वजह से गिरने की भी घटनाएं कई बार सामने आई है। रात्रि समय के दौरान इस रोड पर स्ट्रीट लाइट न होने से रोड पर पड़े यह गड्ढे वाहन चालकों को आसानी से दिखाई नहीं पड़ते, जिस कारण कई बार बड़ी दुर्घटनाएं भी इस रोड पर हो चुकी है। प्रशासन को इस रोड की स्थिति की जानकारी होने के बावजूद भी उन्होंने बारिश के मौसम के शुरू होने से पहले इस रोड का मरम्मतीकरण और पैचवर्क कार्य हाथ नहीं लिया। खारीवाड़ के इस रोड पर से तो दमण के सत्ताधीशों, अधिकारियों, सांसद और खुद प्रशासक अनेकों बार आवाजाही करते रहते हैं, पर फिर भी यहाँ से गुजरते वक्त उन सब की आंखों पर पट्टी लग जाती है या वे खुद पट्टी बांध लेते हैं, ऐसे सब सवाल खड़े हो रहे हैं। ऐसी स्थिति में अब ऐसे रोड बनाने वाले कामचोर विभागों की लापरवाही से वाहन चालकों में रोष फैला हुआ है और पूरी तरह से खखड़ चुके इस रोड की जल्द मरम्मती हो, ऐसी मांग वाहन चालक कर रहे हैं।